C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा 2 की हिंदी की ध्वनि पुस्तक सारंगी।
पृष्ठ सोलह। पाठ पाँच। सुने कहानी। शीर्षक थाथू और मैं।
मैं अपने दादाजी के साथ रहती हूँ। उन्हें मैं थाथा कहती हूँ। लेकिन जब उन पर बहुत प्यार आता है तो मैं उन्हें थाथू बुलाती हूँ। कभी-कभी थाथू मुझे सिनेमा दिखाने बाहर ले जाते हैं। मैं उनकी गोदी में बैठकर हॉर्न बजाती हूँ। पॉम पॉम। रास्ते की सब बकरियाँ और गायें दूर हट जाती हैं।
इस पृष्ठ पर दो चित्र दिखाए गए हैं। पृष्ठ में ऊपर दिखाए गए चित्र में एक बच्ची अपने दादाजी के साथ खेलती हुई नज़र आ रही है। उसके हाथ में गुब्बारे हैं। उसके दादाजी अपनी रॉकिंग चेयर पर बैठे हुए उसके साथ खेलते नज़र आ रहे हैं। इस पृष्ठ पर नीचे दिखाए गए चित्र में वो बच्ची अपने दादाजी के साथ अपनी कार में बैठी नज़र आ रही है। कार के दोनों तरफ़ बकरियाँ और गायें चल रही हैं। दादाजी उन्हें हटाने के लिए हॉर्न बजा रहे हैं, जिससे पोम पोम की आवाज़ आती है। बच्ची हॉर्न भी बजाती है। बच्ची प्रसन्न मुद्रा में नज़र आ रही है। पृष्ठ सत्रह है।
थाथू, क्यों ना हम चाँद पर चलें? मैं पूछती हूँ। वे सिर हिलाकर हंस देते हैं। थाथा के दांत नहीं हैं। जब वे हँसते हैं तो एक गुलाबी सी दीवार दिखाई देती है और फिर एक गुलाबी सी गुफा। जब बारिश होती है तो थाथा खिड़की के बाहर इशारा करते हैं और कहते हैं,
देखो, बरसात हो रही है। चलो, बाहर चलें।
थाथू और मैं हमेशा कुछ अलग करते हैं। हम समुद्र तट पर जाते हैं। ऊँची नीची लहरें मेरे चारों तरफ़ उठती गिरती हैं। चाँद हमारे साथ-साथ चलता है और हवाएँ सीटी बजाती हैं। मछलियाँ थाथू और मुझे ढूंढती हुई आती हैं। मेरी उंगलियाँ कुतरती हैं और मुझे खेलने को बुलाती हैं।
इस पृष्ठ पर तीन चित्र दिखाए गए हैं।
दाईं ओर ऊपर दिखाए गए चित्र में दादाजी व उनकी पोती एक दूसरे से बात करते हुए नज़र आ रहे हैं, जिसमें पोती ने उनसे चाँद पर चलने के लिए कहा है। दादाजी हँसते हुए दिखाई दे रहे हैं। पृष्ठ पर बाईं ओर बीच में दिखाए गए चित्र में दादाजी अपनी पोती के साथ बारिश में सैर करने का मज़ा ले रहे हैं। वे समुद्र तट की ओर जा रहे हैं। पृष्ठ पर नीचे दिखाए गए चित्र में दादाजी और उनकी पोती समुद्र के उथले पानी में खड़े हुए नज़र आते हैं। उनके पैरों के आसपास मछलियाँ तैरती हुई नज़र आ रही हैं। पृष्ठ अट्ठारह।
हम दौड़ लगाते हैं और कलाबाजियाँ खाते हैं। जब अंधेरा हो जाता है तो मैं थाथू का हाथ पकड़ लेती हूँ। उनके साथ मैं कूदती फांदती घर आ जाती हूँ और फिर थाथू अपनी मनपसंद किताब पढ़ने बैठ जाते हैं। थाथू, यह कोई जादुई किताब है? मैं पूछती हूँ। थाथू मुस्कुराते हैं। क्या मैं भी जादूगर बनूँगी? मैं फिर पूछती हूँ। आपकी तरह। वे कहते हैं,
अब सो जाओ।
उनकी गोद में सिर रखकर मैं सो जाती हूँ। मुझे अपने थाथू से बेहद प्यार है। मैं प्रार्थना करती हूँ कि एक दिन मैं भी उनके जैसी बनूं।
लेखिका गीता धर्मराजन। इस पृष्ठ पर दो चित्र दिखाए गए हैं। पृष्ठ में दाईं ओर ऊपर दिखाए गए चित्र में बच्ची अपने दादाजी का हाथ पकड़कर चांदनी रात में खेलती, कूदती, फांदती नज़र आ रही है। पृष्ठ में बाईं ओर नीचे दिखाए गए चित्र में वो बच्ची अपने दादाजी की गोद में चैन पूर्वक प्रसन्नतापूर्वक सोते हुए नज़र आ रही है। दादाजी प्यार से उसकी पीठ को सहला रहे हैं। पृष्ठ 19 बातचीत के लिए इस कहानी के आधार पर कुछ प्रश्न बनाइए और अपने मित्रों से पूछिए। शब्दों का खेल।
एक, सही जगह पर चंद्र बिंदु लगाकर अपनी कॉपी में लिखिए। क, ऊँची नीची लहरें मेरे चारों तरफ़ उठती गिरती हैं। इस वाक्य में ध्यान से देखिए किस शब्द के ऊपर चंद्र बिंदु लगेगा और उसका उच्चारण शुद्ध होगा। ख, थाथू क्यों न हम चाँद पर चलें। इस वाक्य को भी ध्यान से देखें और पहचानें कि किस शब्द के ऊपर चंद्र बिंदु लगने से उसका उच्चारण सही होगा। ग, मेरी उंगलियाँ कुतरती हैं। इस वाक्य में पहचानिए किस शब्द के ऊपर चंद्र बिंदु लगाया जाएगा और उसका उच्चारण सही होगा। घ, उनके साथ मैं कूदती फादती घर आ जाती हूँ। इस वाक्य में उस शब्द की पहचान कीजिए जिसके ऊपर चंद्र बिंदु लगाकर उसे सही तरीके से बोला जाएगा। दो, यहाँ दिए गए शब्द उलट-पलट हो गए हैं। शब्दों को सही क्रम में लगाकर वाक्य अपनी कॉपी में लिखिए। क, साथ के रहती हूँ मैं दादाजी। ख, तट समुद्र जाते हम पर हैं। ग, हैं थाथू मुस्कुराते। घ, हूँ मैं कहती था था उन्हें। इन वाक्यों को सही क्रम में लिखिए। झटपट कहिए। एक, फूफा के फुग्गा पर फिर मिला फलाहारी फाफड़ा। दो, भैया भाभी को भाई, भागलपुर की भारी भरकम भेंट।
सारंगी, वाचन स्वर बाबला कोचर और ममता मलकानी, तकनीकी निर्देशन बटी लैंगलिंगडो, ध्वन्यांकन मयंक कुमार, निर्माण सहायक तनु गुप्ता, निर्देशन एवं निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.